आप सभी का स्वागत है wisdom के इस online platform के उपर मैं निचिन सर्म आप सभी का स्वागत करता हूं स्वागत आप सभी का इवनिंग डोजोब नर्सिंग के अंदर बूस्टप शिरीज के अंदर तो आज का जो टोपिक रहने वाला है वो क्या रहने वाला है प्यूबर्टी के उपर टोपिक मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कि प्यूबर्टी क्या होता है तर प्यूबर्टी के मंदर कौन-कौन से science जो है हमें दिखाई देते हैं और काफी बार exams के मंदर इनके उपर question बनता है तो आज मैं इसी के बारे में आपको बताने वाला अपने सबी दोस्तों तक class को पहुचा दीजिए और मैं आपको प्यूबर्टी के बारे में बताने वाला हूँ ओके चले का स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बिना किसी देरी के कि सर सबसे पहले टर्म जो पूछी जाती है वो यही पूछी जाती है कि सर प्यूबर्टी का मत होती है कि सर प्यूबर्टी हमें किस चीज के बारे में बताती है प्यूबर्टी किस चीज को इंडिकेट करती है आप पड़ापट से कमेंट भी कर सकते हैं कि प्यूबर्टी जो होती है वो हमें किस चीज के अंदर इंडिकेशन देने का काम करती है आप आंसर करोगे कि यह adulthood के बारे में बताती है इसके बारे में बताती है adulthood के बारे में हमें बताती है and और क्या information हमें देती है कि सर्क किस तरीके से secondary sexual characteristics आते हैं कौन से secondary secondary sexual characteristics कौन सा secondary sexual characteristics जो है हमें दिखाई देते हैं तो सर्फ दो चीजें हम प्यूबर्टी के अंदर देखते हैं कि एक तो एडल्ट हुड हम चेक करते हैं और दूसरा सेकेंडरी सेक्शुल करेक्टरिस्टिक्स जो है उनका क्या होना अपीरियंस होना क्या होना अपीरियंस का मतलब आना यह चीज हम कि के अंदर चेक करते हैं प्यूबर्टी के अंदर चेक करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं सर फीमेल प्यूबर्टी के बारे में इसके बारे में फीमेल प्यूबर्टी कि सर फीमेल प्यूबर्टी के अंदर हमें कितने साइन दिखाई देते हैं या आपको बूद सकता है कि कि सबसे पहला जो आपको दिखाई देता है वो कौन सा होता है थिलार की कौनसा होता है सबसे पहला जो आपको दिखाई देता है वो क्या होता है थिलार की सेकंड क्या आता है सर मिनार की सेकंड क्या आता है मिनार की ठीक है क्या आता है मिनार की थार्ड आता है एड्रिनार की देखो यह इनका मतलब भी मैं आपको समझाऊंगा कि सर थिलार की क्या हो क्या next कौन सा है sir fourth कौन सा है प्यूबार्की होता है कौन सा होता है और fifth जो होता है वो height and क्या देखने को मिलता है weight हमें देखने को मिलता है तो पाँच characteristics जो है females के अंदर हमें दिखाई देते हैं khillarki का मतलब सबसे पहले क्या देखने को मिलता है sir आप बोलेंगे कि उस महिला के अंदर breast का development क्या देखने को मिलेंगा सर breast का development और यदि आपको exam के अंदर question पूछेगी इन में से सबसे पहला sign कौन सा है puberty का तो आपका answer क्या रहेगा first sign of puberty यदि आपको question पूछा जाएगी पहला ऐसा sign कौन सा है puberty का तो आप क्या बोलोगे सर थिलार की सबसे पहला आपको देखने को मिलता है next question क्या है मिनार की जो पहला menstruation cycle आता है या पहली बार menstruation में देखने को मिलता है तो वहां से आप क्या बोलेगे कि सर प्यूबर्टी जो है वो क्या हो चुकी है start हो चुकी है first mat institution आना Okay चले वहां पर यह आपको देखने को मिले तो आप क्या बोलोगे एक्सलरी एर्जा ड्री नारकी के नाम से हम जानते ह compr की सर्प पियूबिक हेर का आजाना ये क्या कैलाता है पुबार की कहलाता है रास्ट के अंदर मीट और वेत आपको देखने को मिलता है। बनते हैं अब सर यहाँ पर इन जनेटल और जोह के लिए यहाँ पर हार्मोन पर बहुत बड़ा रोल होता है कि सर हार्मोन आपके प्ले करते हैं प्यूबर्टी के अंदर जैसे वेजाइना की पी जो होती है कि है अपिक होती है तो इस तरीकह के चेंजज कढको पर देखने को मिलता है Puberty के अंदर देखने को मिलता है तिर से क्यूशन पूछे कि disorder हो सकता है कि यह आपको क्या क्यों पूछे ri disorder of Puberty का disorder हो सकता है और वो दो तरीके का हमें देखने को मिलेगा एक होता है लेट भी आ सकती है दो नोचीज़े आपको ध्यान रखनी है और उसर लेट भी हमें देखने को मिल सकती है puberty अब क्यूशन किस तरीके से पूछेगा उसके बारे में बात करता हूँ यदि कि सर्फ प्रीकोक्सिस का मतलब पहले आ जाना यदि आठ साल से पहले यदि आ चुका है क्या आठ साल से पहले क्या चुका है थिलारकी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है आठ साल से पहले थिलारकी ठीक है और दस साल से पहले क्या हो सकती है मैस्टूइशन साइकल आ सकती है जिसे आप क्या बोलते हैं मिनारकी के नाम से जानते हैं किस नाम से जानते हैं मिनारकी के नाम से हम देख सकते हैं ठीक है के बाद के अंदर यदि क्या रही है मिनार की बोले तो फस्त मैंस्योर जाइकल आ रही है तो आप उस condition के अंदर डिले प्यूबर्टी बोनने वाले हैं तो यह disorder भी है प्यूबर्टी के कि आपको डाइगराम दिखाता हो इस डाइगराम के माध्यम से से हम समझेंगे ठीक है यह देखिएगा कि सर सबसे पहले हम बात करते हैं प्यूबर्टी इन बोज वर्सेज गल्स गल्स के अंदर ब्रेस्ट जो है वह डवलप्मेंट हो जाता है बोडी हेट्स आपको देखने को मिलता है जो हिप वाला पोर्शन होता है वह वाइड हो जाता है जीक है बोडी वेट दीरे-दीरे बढ़ना स्टार्ट हो जाता है erection आपको देखने को मिलता है ejaculation happens मतलब ejaculation जो है वो करने लग जाते हैं body hair बोले तो facial hair आपको देखने को मिल सकते हैं voice changes मतलब जब आवाज जो है वो वहाँ पर voice changes भी आपको जो है वो देखने को मिलती है shoulder broaden हो जाते हैं और weight और muscles जो है वो क्या हो जाती है gain आपको देखने को मिलती है तो ये काफी सारे puberty जो होती है वो adulthood को बताती है और किस चीज को denote करती है is that clear समझ में आ गया adulthood secondary sexual characteristics का appearance आपको देखने को मिलता है तो छोटा सा topic था आपको exams के मंदर पूसता है कि सर्फ puberty क्या होती है puberty के मंदर कौन कौन से sign and symptoms या आपको देखने को मिलते हैं I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा delayed puberty के disorder भी है precoxious बोले तो पहले भी हो सकता है तो ये काफी बार exam के मंदर question पूछे जाते हैं I hope सभी को मज़ा आया होगा इस video के मंदर very very good evening to all live नहीं ले पाते है recorded form के मंदर मैं डाल देता हूँ ताकि आप आराम से देख सके यदि आपको कोई छोटा छोटा topics यदि आपको पढ़ना है तो आप comment box के अंदर comment करके बता देना कि sir मुझे ये topic पढ़ना है और comment करके जरूर बताना कि ये कैसी लगी आपको class ताकि एक शांदार सा preparation आपके लिए daily हम इसी तरीके का लेकर हैं तब तक लिए बाए इंटेकर मस्तरी जीएगा बाए बाए